हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं की मांग के बाद DFC विपात गरा नालेकर निर्माने कारें सोंवार से प्रारंब कर दिया गया कार में बादे समस्याओं के समधान को लेकर हुई चर्चा इस मौके पर DFC अधिकारी द्वारा साइस संस्ता अध्यक्ष देवेंद्र सिंग मीना पदा अधिकारियों के साथ कार में बादक आने वारी समस्याओं के समधान को लेकर चर्चा की गई अधिकारियों ने बताया कि कार योजना में बिजली के कुछ खंबे बीच में आ रहे हैं जिने अन्यत्र स्थापित करवाना होगा इस समस्या के समधान को लेकर उपखण अधिकारी अजे चारण ने भी दुर्बाश पर संपर्क किया गया अधिकारे द्वारा भी समस्या के समधान का आस्वाशन दिया गया नाली के पानी की निकासी को लेकर एक नाली बनाने पर हुई चर्चा नाली के पानी की निकासी को लेकर भी एक बड़ी नाली की माध्यम से पुर्वी छोर के सभी बस्तियों की नाली की पानी की निकासी को लेकर भी मीना द्वारा रेलवे अधिकारियों से बड़ी पकी नाली का निर्मान करने का आग्रह किया गया अधिकारियों ने संबंधित अधिकारियों से चर्चा कर कारे किये जाने की बात कही इस नाले के कारे के साथ साथ डिफसी लैन के पूर्वी छोर पर दिवार का कारे भी आमजुन की सुरक्षा को लेकर नाले निर्माने के साथ किया जाएगा अभार सुरू स्वागत कर रखी साइस संस्थान ने जवलनत समस्या नाले के निर्माण वो दिवार को लेकर अमर शोरूम अमार स्वरूप अधिकार्यों का साफा वो माला पहना कर स्वागत किया गया साइस अस्ता अदेक्ष देवेंदर सींग मीना नहीं यह मांग रखे की अजमेरी फाटक से जिनेंदर विहार, जामा मस्जित, पोस्ट आफिस होते हुए डांक मंगले तक दूपहिया, तीपहिया और पैदल रहागिरों के लिए अजमेर जंक्षन जैसी लाल फाटक जैसा मीनी रोड ओवर बीच निर्माण करवाया जाए बड़े वाहनों के लिए रूप रज़त विहार से होकर एक रोड ओवर बीच दिया जाए अधिकारियों ने बताया कि राज सरकार के अनुसंशा वह सांसर के पत्र वेवार के बाद इस कारे को गती मिल सकती है झाल मिला कर देख र्रश चांसर को गत्र वेवार के लिए बाद